सादर प्रणाम, मैं हूं हिमांशु द्विवेदी और हमारी खास पेशकश चर्चा में आपका स्वागत है। आज चर्चा का हमारा विषय खासा संजीदा है, तीसरी लहर की बारी कितनी तैयारी, जिसका संदर्भ महामारी के दौर में देश के मौजूदा हालातों से है। देश में कोरोना की दूसरी लहर की तबाही अभी थमी भी नहीं है कि तमाम वैज्ञानिक और साइंटिस्ट तीसरी लहर के रूप में नए संकट की चेतावनी दे डाल रहे हैं। तीसरी लहर की आशंका से supreme court, high court, I M A समेत कई जिम्मेदार संस्थाएं और विशेषज्ञ सुविधाओं को बेहतर करने और संपूर्ण लॉकडाउन की जरूरत बता चुके हैं। लेकिन अभी तो केंद्र और राज्य सरकारें दूसरी लहर से ही लड़खड़ाए हुए हैं। स्वास्थ्य ढांचाओं की स्थितियों पर सवालिया निशान लगे हुए हैं। ऐसे में यह सवाल भी उठ खड़ा हुआ है कि तीसरी लहर की बात कहीं सुनियोजित तरीके से दूसरी लहर के संदर्भ में हो रही विफलता को लेकर तो नहीं की जा रही है। दूसरी लहर अभी पीक पर भी नहीं पहुंची है। आंकड़ों के संदर्भ में लगभग लगभग यथास्थिति बनी हुई है। चार लाख के करीब आंकड़े पिछले एक हफ्ता से हमारे देश में अधिकृत रूप से आ रहे हैं। अगर आज उनमें बीस तीस हजार की कमी भी आई तो उसका कारण स्वास्थ्य विशेषज्ञ बता रहे हैं कि टेस्टिंग ही कम हुई। जो अठारह लाख टेस्ट प्रतिदिन हो रहे थे उसके स्थान पर चौदह लाख टेस्ट ही कल की तारीख में हुए। तो ऐसे में जब दूसरी लहर से ही हम नहीं निपट पा रहे हैं, दूसरी लहर ने ही हमारा जीना हराम किया हुआ है, दूसरी लहर के चलते ही हमारी सारी तैयारियों पर सवालिया निशान लगे हुए हैं, ऐसे में तीसरी लहर के आने की आशंका बदन में सिरहन पैदा कर देती है। तो आज हम इसी संदर्भ में बात करेंगे कि क्या वाकई तीसरी लहर आने की संभावना है, और अगर आने की संभावना है तो मौजूदा सिस्टम के अंतर्गत हम उससे जूझ पाने के लिए कितने तैयार हैं या कितनी तैयारी करने की जरूरत है। इस विषय पर राजनीतिक चर्चा के स्थान पर हम विषय विशेषज्ञों के साथ शुद्ध रूप से विषय पर ही चर्चा करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि हिंदुस्तान दूसरी लहर में जिस तरीके से लड़खड़ा रहा है, अगर तीसरी लहर आई तो कहीं गिर तो नहीं पड़ेगा। और इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए चार खास मेहमान हमारे साथ जुड़ेंगे, उनसे आपका परिचय करा के एक गंभीर चर्चा को अंजाम देने की कोशिश करेंगे। लेकिन यह सिलसिला शुरू करें उससे पहले समय है आज के विचार सूत्र का। हमारा आज का विचार सूत्र मौजूदा तैयारियों के संदर्भ में यह कहता है कि delay not till tomorrow to be wise, tomorrow sun too there may never rise. अर्थात बुद्धिमान बनने के लिए आगामी कल तक टाल मटोल मत करें। हो सकता है कि तुम्हारे लिए कल का सूर्य कभी उदित ही ना हो। विलियम कॉन्ग्रीव के द्वारा जो ये कहा गया था, ये बड़ा ही बुद्धिमत्तापूर्ण दिया गया वक्तव्य है। इसके अंदर अपेक्षा ये की गई है कि आपको कल के लिए अपनी चीजों को टालना नहीं है। आप कल के लिए टाल रहे हैं, पर यह भरोसा करने का अधिकार आपको किसने दिया है कि कल सूरज आपके लिए उदित ही होगा। तो तीसरी लहर के संदर्भ में अगर आशंकाएं विशेषज्ञ बता रहे हैं तो ऐसे में उसकी तैयारियां लहर के आने के बाद ही करेंगे, ये कतई बुद्धिमत्तापूर्ण नहीं होगा। बेहतर होगा अगर ऐसी कोई संभावना है तो उसके संदर्भ में हम अभी से प्रयास शुरू करें। तो बहरहाल इस चर्चा का हिस्सा बनने के लिए तीन खास मेहमान हमारे साथ अभी तक जुड़ चुके हैं। हमारे साथ लेफ्टिनेंट जनरल जुड़ चुके हैं जो हिसार से ताल्लुक रखते हैं, जनरल वत्स, वो हमारे साथ में है। भारतीय जनता पार्टी के सांसद हैं, वो अपनी जगह, लेकिन महत्वपूर्ण है उनका बतौर चिकित्सक हमारे साथ इस पैनल का हिस्सा बनना। सेना की चिकित्सा विंग के प्रमुख रहे हुए हैं, वह हमारे साथ में है। हमारे साथ डॉक्टर एम सी मिश्रा साहब हैं, दिल्ली एम्स के पूर्व निदेशक, एक बार फिर हमारे साथ इस चर्चा का हिस्सा बन रहे हैं। और हमारे साथ डॉक्टर सरमन सिंह साहब भी जुड़ चुके हैं, जो इस समय एम्स भोपाल में बतौर निदेशक महती जिम्मेदारी निभा रहे हैं। आप तीनों का स्वागत है। चर्चा की शुरुआत मैं प्रोफेसर एम सी मिश्रा साहब से करना चाहूंगा। डॉक्टर साहब, दूसरी लहर को लेकर ही अभी हमारा कहां खड़े हैं, इसको लेकर तमाम सवाल हैं, कई सारी बातें इसके संदर्भ में आ रही हैं। ऐसे में तीसरी लहर की बात बेमानी है या जायज है, और अगर जायज है तो किस रूप में आप देख रहे हैं आने वाले समय को?
I think <clears throat> बेमानी तो बिल्कुल नहीं कह सकते इसको, लेकिन ये मेरे ख्याल से सरकार ने
ऑफेंस अगेंस्ट डिफेंस किया है कि दूसरी लहर पे बहुत ज्यादा आलोचना हो रही है, सरकार की भी हो रही है, लोगों की भी हो रही है और डॉक्टर्स की भी हो रही है, सभी की, पॉलिसी प्लानर्स की भी हो रही है, लेकिन किसी ने भी ये चेतावनी इस प्रकार से ऐसे होगा, मुझे नहीं समझ में याद आता कि किसी ने भी इस तरह की चेतावनी दी थी।
जी जी जी।
तो ये एक आगाह करने के लिए भारत सरकार ने एक के जो प्रिंसिपल साइंटिफिक एडवाइजर हैं उनके द्वारा ये जानकारी दी गई है, लेकिन उन्होंने बहुत वेग शब्दों में बात कही कि हमें पता नहीं कब आएगी, आ सकती है, तो वो तो सबको पता है आ सकती है, उसमें क्या खास बात उन्होंने कह दी, कोई खास बात तो नहीं है इसमें।
जी जी
अब कब आएगी उनको भी नहीं पता, वो किसी को भी नहीं पता कि सितंबर में आएगी, अक्टूबर में आएगी, दो हज़ार बाईस के जनवरी में आएगी, या अब ये ये दूसरी लहर ही तीसरी लहर में परिवर्तित हो जाएगी, इस लहर से निजात नहीं मिलेगी और ये तीसरी लहर में चली जाएगी।
जी।
तो ये मेरे ख्याल से कॉशन करने की बात है कि जो हमने पहली फरवरी से सारे संस्थान जो कोविड संस्थान बने थे उनको डी इंडक्ट कर दिया था, वो ना किया जाए अब की से।
जी। जी।
मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ा इसका नतीजा होना चाहिए कि जैसे मैं देख रहा हूँ यू पी में भी और राजस्थान में भी, दिल्ली में भी सारे संस्थानों को, केवल मेरे ख्याल से कुछ संस्थान बचे जैसे एम्स नई दिल्ली था, डॉक्टर सरमन सिंह बताएंगे एम्स भोपाल में उन, उनकी पॉलिसी क्या रही कि एम्स दिल्ली को फॉर्चुनेटली डी इंडक्ट नहीं किया गया था और इलेक्टिव वर्क बहुत ज़्यादा रिज्यूम नहीं हुआ था, उसी दौरान ये बढ़ोतरी शुरू हो गई, तो उनको ज़्यादा दिक्कत नहीं हुई फिर से स्केल अप करने में और रैंप अप करने में और कोविड को सुचारू रूप से चलाने के लिए।
जी। जी। जी।
लेकिन उत्तर प्रदेश की मैं बात करूं, जहां पे मैं जाता हूं ग्रेटर नोएडा में, तो वो पहली फरवरी से डी इंडक्ट कर दिए गए थे, डी नोटिफाई कर दिए गए थे जो कोविड अस्पताल थे और राजस्थान में भी ऐसा ही हुआ।
जी।
तो वो मेरे ख्याल से एक आ, हम लोगों से एक चूक हुई जो नहीं होनी, करना नहीं चाहिए था। बहुत जल्दी हम लोगों ने ये मान लिया कि कोविड चला जाएगा या चला गया है हालांकि दस हजार संक्रमित व्यक्ति तो रोज आ रहे थे फरवरी में जब ये निर्णय लिया गया था, और हमारे काफी सहयोगियों ने भी, डॉक्टर्स ने भी ये मान लिया था, हाँ साहब अब तो ठीक हो गया, और बिना मास्क के जो लाउंज में चाय वाय और सब होता है वो शुरू कर दिया था तो फिर ये उसका नतीजा है।
जी। जी।
और बाकी जनरल पब्लिक तो फिर अपना आगे से आगे कार्यक्रम बना रही थी। जितने भी रिसोर्ट आप फोन करते थे उस समय सब बुक पाए जाते थे, हैवीली बुक थे सारे। गोवा घूमने जा रहे हैं लोग, नैनीताल घूमने जा रहे हैं, शिमला घूमने जा रहे हैं ग्रुप्स में, और रेस्टोरेंट्स वगैरह में वेटिंग शुरू हो गई थी पूरा। हमने देखा कि किस तरह से होली का पर्व भी बहुत जोर शोर से और जोश से मनाया गया, और उसके बाद जो सिलसिला शुरू हुआ चुनाव रैलियों का वो सबने देखा फिर कुंभ मेला अब ईद का चल रहा है, देखिए हैदराबाद में दिखा रहे थे किस तरह से भीड़ है, और हर जगह भीड़ होगी।
जी।
अब त्योहार का है तो ईद की भीड़ होगी, अभी फिर कुछ और त्योहार आएगा उसकी भीड़ होगी। कुछ और था गुजरात में, एक कोई महिलाओं महिलाएं सिर पे कलश में पानी लेके जा रही थी बड़ी भीड़ में तो ये आ, हमारे यहाँ देखिए सोशल डिस्टेंसिंग तो हम लोग जो मर्जी कहते हैं यहाँ बैठ के वो एक डिस्टेंट ड्रीम है वो दूर का सपना है वो हो नहीं सकता।
जी। जी, जी, जी,
तो मास्क लगाने कोई लोगों को हम अगर परसुएट कर लें कि कम से कम मास्क लगा के अपना बचाव कर लें, दूसरों को बचाव कर दें लोग, और टीकाकरण जिस स्थिति में भी है, जितनी भी टीकाएं मिल रहे हैं उतने ही लगवा लें लोग कम से कम, अभी जब बढ़ेंगे तब बढ़ जाएंगे।
जी
तो मैं समझता हूं कि इस टीकाकरण के अलावा तो हमारे पास कोई विकल्प नहीं है इस संक्रमण से निकलने का, और वो मैं देख रहा हूं दो हज़ार बाईस में यही वक्त होगा जब तक टीकाकरण हमारा किसी अच्छी अवस्था में पहुंचेगा। तो हमको बड़े कड़ा समय आ रहा है और रहेगा, ये चुनौतीपूर्ण रहेगा पूरा साल, इसमें किसी को कोई संदेह नहीं होना चाहिए। इसीलिए तीसरी लहर की बात कही गई है कि लोग टीकाकरण कराएं और हम जितने लोगों की भी जान टीकाकरण से बचा सकते हैं। और ये इसका नतीजा भी सामने आ गया है, जो विकसित देश है उन्होंने करके दिखा दिया है कि टीके से उनकी स्थिति कितनी मजबूत हो गई है इस संक्रमण के मामले में, चाहे यू एस ए हो, ठीक है उनकी जनसंख्या हमसे बहुत कम है, उन्होंने वो जल्दी कर लेंगे हमसे, लेकिन हमको समय लगेगा, तो उसके लिए हम तैयार हैं। लेकिन हमें अब वैक्सीनेशन प्रोडक्शन पर बहुत ध्यान देने की आवश्यकता है, जिससे ये जो प्री मैच्योर अनाउंसमेंट हुआ है पहली मई से अठारह वर्ष से ऊपर वालों का वो उसको संभाला जाए, क्योंकि अभी तो चारों तरफ बहुत केओस है, बहुत कंफ्यूजन है।
जी,
लाइनें लगी हुई हैं लंबी लंबी, वो भी एक संक्रमण फैलने का एक कारण बनेगा, क्योंकि बहुत लोग पहुंच रहे हैं और टीकाकरण हो नहीं रहा है जिस मात्रा में होना चाहिए। तो उसको कुछ राज्यों ने ये भी कराया कि तीस से चवालीस को पहले ले लेंगे, अठारह से तीस को बाद में लेंगे। तो ये सब इसमें करना पड़ेगा और हमको पहले उन राज्यों में कर लें जहां पे संक्रमण ज़्यादा है और राज्यों की जनसंख्या के हिसाब से टीकों की उपलब्धता सुनिश्चित की जाए। दोनों सीरम इंस्टीट्यूट और भारत बायोटेक दो ही अभी तो बड़ी कंपनियां हैं जो एक सिग्निफिकेंट क्वांटिटी में आपको डोज दे सकती हैं।
जी
अभी स्पुतनिक इस अवस्था में लग नहीं रहा है, डेढ़ लाख डोज भेजी है उन्होंने, वो उससे बहुत ज़्यादा कुछ अचीव नहीं होगा। जाइडस कैडिला अभी अपना वैक्सीन उनकी अप्रूव होने वाली है, उस पर निर्भर जॉनसन की एक डोज की वैक्सीन है। तो जुलाई अगस्त से संभवतः, जैसे डॉक्टर हर्षवर्धन ने भी कहा था, हमारे पास मल्टीपल ऑप्शंस हो जाएंगे, डोज बढ़ जाएंगी। तो हमारा लक्ष्य ये होना चाहिए कि जुलाई से कम से कम नहीं तो अगस्त से हम दस करोड़ ठीक।
मिश्रा साहब, आपने काफ़ी सारी बातें कह दी इस दौरान, डॉक्टर हर्षवर्धन को भी कोट कर दिया, लेकिन मैं यहाँ पे कोट करना चाहूंगा डॉक्टरों की सबसे बड़ी संस्था इंडियन मेडिकल एसोसिएशन के संदर्भ में। उन्होंने कल बाकायदा आठ मई दो हज़ार इक्कीस को अधिकृत पत्र जारी किया है, जिसमें इस बात पर बेहद नाखुशी, नाराजगी, अपनी असहमति व्यक्त की है कि जिस तरीके से इस मामले को डील किया जा रहा है ये कतई मापदंडों के अनुरूप नहीं है। आपने सारी बातें कह ली, I M A के द्वारा जो आपत्ति की गई है वो भी आपकी निगाह से गुजरा ही होगा, ऐसा संभव नहीं कि आपकी निगाह से उनकी टिप्पणियां ना गुजरी हों। दूसरी लहर के दौरान I M A की ये टिप्पणियां कितनी संजीदगी से लेते हैं डॉक्टर एम सी मिश्रा साहब?
नहीं, इसमें देखिए, पिछले बार जब मैं आपके इस प्रोग्राम पे आया था मैंने कहा था कि जो टीकाकरण का सारा कार्यक्रम है जो पहली मई से घोषित हुआ है, वो उसका पूरा होमवर्क जिसे हम कहते हैं वो नहीं हुआ ढंग से।
जी।
पहली मई से इसको नहीं लगाना था अठारह वर्ष से ऊपर को, क्योंकि उसने बहुत कंफ्यूजन क्रिएट कर दिया है।
जी।
आप पैंतालीस वर्ष से ऊपर सुचारू रूप से चलाते रहते जैसे अब तक चला रहे थे, एक महीने में heavens will not fall down, जो डैमेज होनी है वो हो चुकी है, डैमेज हैज बीन डन, अब उसको रिपेयर करना है, वो वैक्सीनेशन से ही रिपेयर होगी।
जी। जी।
और वैक्सीनेशन कार्यक्रम अगर सुचारू रूप से चलेगा तो रिपेयर हो जाएगी, नहीं सुचारू रूप से चलेगा तो रिपेयर नहीं होगी। और यही I M A का यही आ, मेरे ख्याल से मंशा है सरकार को चेतावनी देने की कि आप कम से कम वैक्सीनेशन कार्यक्रम को तो आप ठीक से चला दें, जिससे अभी मैं एक और दूसरे प्रोग्राम में था, उस कांग्रेस वो क्या नाम है, आप और बी जे पी लड़ रहे थे आपस में, वो कह रहे थे आप ये कर रहे हैं, वो कह रहे थे आप ये कर रहे हैं, तो उससे तो कुछ हल होना है नहीं।
जी। जी।
और हल ये होना है कि सात करोड़ अगर हमारे पास डोज है मई में, तो क्या हम सात करोड़ लोगों को एक डोज दे सकते हैं और जिनको दूसरी मिलनी है उनको दूसरी भी मिल जाए।
जी।
जून में हम सात करोड़ लोगों को क्या डोज दे सकते हैं जितनी उपलब्ध है देश में, बराबर हिस्सेदारी करके कि भाई उत्तर प्रदेश बड़ा राज्य है उनको ज्यादा दे दें, मध्य प्रदेश की आठ करोड़ आबादी है प्रपोर्शन में दे दें, दिल्ली की जितनी आबादी है उस प्रपोर्शन में दे दें, बम्बई की जितनी है, महाराष्ट्र की जितनी है उस प्रपोर्शन में दे के इसको सुचारू रूप से ठीक करने का बिल्कुल वक्त है और किया जा सकता है, इसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है।
इसमें कोई बात नहीं है। वैक्सीनेशन कार्यक्रम को व्यवस्थित करने पर जोर दे रहे हैं डॉक्टर एन सी मिश्रा साहब। मुझे जाना है लेफ्टिनेंट जनरल वत्स साहब के पास में, लेकिन उससे पहले मैं डॉक्टर सरमन सिंह आपसे कुछ बात करना चाहता हूं और बातचीत जो करना चाहता हूं वो दूसरी लहर के संदर्भ में ही करना चाहता हूं। तीसरी लहर को लेकर बात की जा रही है, वो ये की जा रही है कि बच्चों के संदर्भ में संक्रमण का असर हो सकता है, लेकिन दूसरी लहर में भी बच्चे कहां बच रहे हैं? बड़ी संख्या में बच्चे इस लहर के अंतर्गत प्रभावित हो रहे हैं, एक। और दूसरी बड़ी चुनौती जो हमारे पूरे मेडिकल सिस्टम के सामने निकल कर आई है दूसरी लहर में, वो है गांव में जो संक्रमण पहुंचा है। गांव में सामान्य तौर पर लोग डॉक्टर के पास नहीं जाते, नीम हकीम और ओझा वगैरह के फेर में रहते हैं। ऐसे में इस चुनौती को कैसे निपटेंगे हम, जो तीसरी लहर के संदर्भ में बात करने चल दी हम लोग बढ़ के?
देखिए, बिल्कुल सही कहा और हमारे जो सीनियर प्रोफेसर मिश्रा ने जो कहा, आ, बहुत सारी बातें उन्होंने बता दी, सारांश सारा उन्होंने बता दिया है।
जी
और ये बात भी फैक्ट है कि तीसरी लहर आएगी।
जी
दूसरी लहर भी ऐसा आ, नहीं है कि लोगों ने बताया नहीं था, हम सबको पता था। यू के का और अमेरिका के एग्जाम्पल उदाहरण हमारे सामने थे कि जहां जहां ऐसा हुआ है वहां दूसरी लहर आएगी और आ, वो लहर आनी थी, प्रिडिक्टेड भी था।
जी।
लेकिन शायद हम, जैसा कि प्रोफेसर मिश्रा ने कहा, हम बहुत जल्दी कंप्लेसेंट हो गए और खासतौर से सरकारें भी हो गई और सबसे ज्यादा हमारी पब्लिक हो गई।
जी।
और पब्लिक में भी हमारे एज यूजुअल, जैसा मैं हमेशा दूसरे प्रोग्राम्स में भी कहता हूँ कि यंगस्टर्स, जो ओल्ड एज के लोग हैं वो थोड़ा सा फिर भी संयम से थोड़ा सा कहते हैं ठीक है। यंग लोग हैं, उनके पास पैसा भी होता है, अर्न भी करते हैं, नई शादी हुई होती है, बच्चे होते हैं छोटे, तो वो एंजॉय करने के लिए एकदम निकल पड़े।
जी।
यही रीजन है कि इसमें हम देख रहे हैं कि कई बार लोगों में भी और ही का, हिंदी का है, मैं व्याकरण की बात करूंगा तो उसमें बड़ा कंफ्यूजन कर देते हैं।
जी। जी। जी
जैसे अभी आपके माध्यम से बताना चाहूंगा, बहुत सारे प्रोग्राम्स में मुझे एक क्वेश्चन पूछा जाता है तो कहते हैं बच्चे होंगे।
जी
अरे भाई, बच्चे भी होंगे, बच्चे ही नहीं होंगे।
जी।
ही और भी में बहुत फर्क है।
जी।
ओल्ड भी होंगे, एडल्ट भी होंगे, बच्चे भी होंगे। ऐसा नहीं है कि ओल्ड में और एडल्ट में नहीं होगा, बच्चों में ही होगा, ऐसा नहीं है।
जी।
सारी जनसंख्या, because सारे एक्सपोज्ड हैं, तो हर पॉपुलेशन ग्रुप में तीसरी लहर जब भी आएगी, और अभी भी हो रहा है, अभी भी हमारे यहाँ बहुत सारे केसेस हैं जो बच्चों में इन्फेक्शन हो रहा है, एडल्ट, यंग एडल्ट में हो रहा है और उनमें हो ही रहा है।
जी।
जहां तक आपकी सवाल कहा I M A का, I M A का और हम कई प्लेटफॉर्म साथ साथ बैठ चुके हैं और हमने अप्रैल के फर्स्ट वीक, रादर मार्च के फर्स्ट वीक से ही हमने बार बार कहा कि देखिए लॉकडाउन लगना, स्ट्रिक्ट लॉकडाउन कंट्री वाइड लगना चाहिए, स्टेट्स में जो हो रहा है उससे पर्पज सॉल्व नहीं हो रहा। प्रोफेसर मिश्रा ने बहुत सारे एग्जाम्पल दिए, मैं दोबारा रिपीट नहीं करना चाहता because उसमें वही बात हो रही है, रैली जो हुई उनसे मैसेज बहुत गलत गया और उससे जब गया, जब हाईएस्ट लेवल के हमारे नेता जब जाते हैं तो लोग ये कहते हैं कि अरे हमारे जो आदर्श हैं जिनको मानते हैं लोग, जिनको आइडियल मानते हैं, तो वही जब कर रहे हैं। फिर हमारे बहुत साधु संत गए, अभी मध्य प्रदेश में जितने आए निन्यानवे परसेंट साधु जो उनसे आए
जी
वो करके नहा के, वो सारे इन्फेक्टेड हैं। उसी तरह से डॉक्टर मिश्रा ने कहा अभी जो दूसरे वो त्योहार चल रहे हैं, हैदराबाद में हमने देखा किस तरह से हो रहा है। गुजरात का एग्जाम्पल दिया, लेडीज को कलश पे निकाल के, वो अभी मिथ हमारे देश में अनफॉर्चुनेटली इतने ज्यादा है कि कोरोना को भगाने के लिए पहले कुछ किया, अब उन्होंने कलश लेके बाहर निकल पड़े कि कलश निकाल के लेंगे तो कोरोना भाग जाएगा। अरे ये साइंटिफिक चलिए, वैज्ञानिक तरीके से चलिए। और हमारे हमें लगता है कि अभी भी हमारे अंधविश्वास और अनपढ़ता हमारे देश की सबसे बड़ा कारण, चाहे दूसरी लहर हो चाहे तीसरी लहर हो। और यही कारण है कि हमने बार बार कहा है कि गांव में जाएगा तो गांव में, अभी शहरों में हमने कंपेरेटिवली, मैं बता रहा हूं आपको, वार्न कर रहा हूं आपके माध्यम से, अभी शहरों में कुछ भी नहीं देखा है। मैं बता रहा हूं आपको डिवास्टेशन जो हम फोर्स ही कर रहे हैं। और प्रोफेसर मिश्रा कह रहे थे किसी ने कहा, मैं आपको वार्न कर रहा हूं यहाँ पर आपके माध्यम से, गांव में बहुत दुर्दशा होने वाली है, बहुत ज्यादा क्योंकि वहां ना सुविधाएं हैं ना डॉक्टर हैं, सबको स्टीरॉइड दिया जा रहा है, जो मन में आ रहा है सबको ड्रिप लगाई जा रही है, बस तीन चार चीजें, उनको कोई आइडिया नहीं है।
जी,
सारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने सेंटर फॉर एक्सीलेंस सारे विभिन्न पार्ट्स में बनाए हैं, जिसमें ज्यादातर एम्स हैं या I N I N JIPMER है या निमांस वगैरह उसमें इंक्लूडेड हैं। ये सारी इंस्टीट्यूट्स अपने स्टेट के लोगों को पढ़ाने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन उसमें आते कौन है? गवर्नमेंट एम्प्लॉइज आते हैं, गवर्नमेंट के डॉक्टर आते हैं, पी एच सी के आते हैं या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आते हैं। जो प्राइवेट हैं या नीम हकीम हैं या झोला छाप डॉक्टर हैं वो तो आ नहीं रहे, वो सबको स्टीरॉइड दिए जा रहे हैं या कुछ भी दिए जा रहे हैं। हम देख रहे थे दमोह का उस दिन सीन देख रहे थे हम, उसमें किस तरह से पेड़ के नीचे और बोतलें लगा के और वो एक लाइन में सब लिटाए हुए, और किस तरह से मतलब एक दूसरे, कोई मास्क एक के ऊपर भी नहीं है, लेकिन सभी जिस तरह से बुलंदशहर का एग्जाम्पल हो या यू पी में आज गंगा में आपने देखा कितनी लाशें हो रही। तो हम जो डाटा जो हमारे पास एक्चुअली जो ऑफिशियल डाटा आ रहा है, ये भी इंटरनेशनल एजेंसी इनको भी डाउट कर रही है।
जी।
मैं बीइंग ए गवर्नमेंट एम्प्लॉय मैं तो डाउट नहीं करूंगा, लेकिन डेफिनेटली दूसरे लोग डाउट कर रहे हैं तो उनको आ, उनका मुंह बंद करने के लिए हमारे पास कुछ ऐसा है नहीं जो हम कह सकें कि आप झूठ बोल रहे हैं, हम सही बोल रहे हैं।
कई सारी बातें डॉक्टर सरमन सिंह ने अपने शासकीय कर्मी होते हुए भी बतौर चिकित्सक हमसे साझा की। आने वाले समय की भयावहता की ओर वो इंगित कर रहे हैं, गांव में क्या हालात है इसके संदर्भ में भी वो हमारा ध्यान दिला रहे हैं। और इसके बीच में मेरे साथ में लेफ्टिनेंट जनरल डी पी वत्स साहब जुड़ चुके हैं। और वत्स साहब, देश में पिछले कुछ दिनों से इस बात को लेकर बात चल रही है कि जब हालात इतने खराब है तो सेना का समुचित उपयोग क्यों नहीं किया जा रहा। आपने तो सेना की जो चिकित्सा कोर है उसको हेड किया हुआ आपका तजुर्बा है, क्या आप नहीं मानते हैं निजी तौर पर कि अभी जो देश के हालात हैं, जो दूसरी लहर के अंतर्गत चार लाख केसेस चल रहे हैं, तीसरी लहर की बात कर कर हम क्या दूसरी लहर को रोक सकते हैं? पहला सवाल तो आपसे ये, और दूसरा सवाल ये, क्या सेना के संसाधनों के समुचित उपयोग का यह सही वक्त नहीं था जिस पर फैसला लेने के संदर्भ में हम विलंब कर रहे हैं?
पहले तो my both the colleagues, I agree with them कि हम रजामंद हैं कि उन्होंने बहुत ठीक उपयुक्त बात कही दूसरी बात यह है, सेना में कहते हैं कि prior proper planning prevents poor performance.
जी जी जी। Ji.
Second thing कहते हैं कि who sweats in peace doesn't bleed in war.
जी।
तो जहां तक सेना का सवाल है, मैं ये कहूंगा कि आपने कहा कि मौजूदा हालात से कैसे निपटें और आगे आने वाली आपदा जो है, जैसा कि डॉक्टर सिंह ने बताया कि it is going to be bad to worse and then worse, तो उस हालात को हम कैसे निपटेंगे इसकी प्लानिंग करें तो उसमें मैं कहूंगा कि जो हुआ सिंह साहब ने बताया वो तो हो गया but in the thick of battle हम स्टिल ये कहेंगे कि भाई लड़ाई जारी है, थिक ऑफ बैटल में तो आपको एक कमांडर की कमांड माननी पड़ेगी रिसोर्सेज एंड पब्लिक को मोबिलाइज करना पड़ेगा, ट्रेनिंग इंपार्ट करनी पड़ेगी to deal with the present situation and to deal with the futuristic trends उसमें सबसे पहले मैं कहूंगा कि नेशन को मेंटली प्रिपेयर होके अपना mindset and character change करना पड़ेगा।
जी, जी, जी। जी, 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 जी। जी।
जैसे आप देख रहे हैं होर्डिंग्स, काला बाजारी, चोर बाजारी, इन सब को तिलांजलि देके हमें फॉलो करना पड़ेगा।
जी,
तो एक नागपुर के बुजुर्ग ने बेड खाली किया उस औरत के पति के लिए, उन्होंने कहा कि मैं तो I have lived my life such role model should be there, and he died also after three days, यानी तीन दिन के बाद वो, मैं तो कहूंगा कोरोना शहीद भी हो।
जी, ji, जी।
और आपके माध्यम से मैं ये भी कहूंगा कि भाई मेडिकल फ्रेटर्निटी पे, पैरामेडिकल्स पे ही मौत के बाद अटैक कर देते हैं पेशेंट्स के रिलेशंस। इसमें बताओ डॉक्टर्स का, नर्सेज का, पैरामेडिकल्स का क्या कसूर है? क्या कोई भी मेडिकल प्रोफेशनल ये चाहेगा कि उसके पेशेंट को दवाई ना मिले, ऑक्सीजन ना मिले, ट्रीटमेंट ना मिले और वो मर जाए? ऐसा तो कभी भी कोई मेडिकल प्रोफेशनल नहीं चाहेगा। और फिर उन पे हमला कर देना, बाधा डालना काम में, ये बहुत ही डिमोरलाइजिंग है। उनको ये पता होना चाहिए कि पिछली लहर में सात सौ डॉक्टर्स फिगर्स में भी, but I M A says seven hundred doctors died, they don't have the figure of nurses and paramedicals. And इस लहर में भी डॉक्टर शिकार हुए। तो मैं तो ये कहूंगा जो मेडिकल कोविड वॉरियर्स हैं, फ्रंट लाइन कोरोना वॉरियर्स हैं, they should be treated at par with the with the troops crossing the minefield. यानी कि they don't know how they are going to be attacked and there are casualties and still they are giving their services. तो मैं ये कहूंगा नेशन अपना माइंडसेट चेंज करे।
जी।
सेकंड थिंग, सेना का इस्तेमाल। मैं सेना की एक और बात करता हूं, जैसे मैंने कहा कि sweating in peace prevents bleeding in war.
जी।
उसके लिए ट्रेनिंग है, हार्ड ट्रेनिंग। अब ऐसे मौके पे हम युद्ध के अंदर हैं और आगे भी जंग जारी है, ऐसे मौके पे कैसे ट्रेनिंग करें?
जी जी।
जैसे सिंह साहब ने कहा और मिश्रा साहब ने नोएडा की बात की, यू पी की, मैं कहता हूं आगे हालात, अभी तो सेकंड फेज काबू नहीं आई है हालात बद से बदतर हैं।
जी। जी,
हालांकि दिल्ली में क्लेम हुआ है कि केसेस घट गए, महाराष्ट्र में भी क्लेम हुआ है कि केसेस घट गए, मगर मैं ये कहता हूं पहले तो हम अपना डिफरेंस भूलें कि ये आयुष है, ये नर्स है, ये डॉक्टर है, ये मेडिकल स्टूडेंट है, ये इंटर्न है। नो, मैं अभी भी सेना में तो रहा, सेना में मैं director armed forces medical college था उसके बाद मैं पब्लिक सर्विस कमीशन में भी रहा हूं, बट मैंने ये देखा है कि अभी भी कोविड हॉस्पिटल से बोल रहा हूं, महाराजा अग्रसेन मेडिकल कॉलेज अग्रोहा हिसार से, जहां पे अभी ढाई सौ पेशेंट एडमिट हैं कोविड के और डेढ़ सौ ऑक्सीजन ऑक्सी दो सौ ऑक्सीजन पे तो ऐसे हालात में आपको जरूरत पड़ेगी पहले तो डॉक्टर्स, वो भी यंग डॉक्टर्स, जो एल्डरली डॉक्टर्स हैं वो तो हम उनसे टेलीमेडिसिन की हेल्प लेते हैं, वो तो कनाडा से भी लोग कर रहे हैं और यू एस से भी कर रहे हैं, यू के से भी कर रहे हैं।
जी, जी, जी।
कल यू के से डॉक्टर्स का मेरे पास फोन आया कि हम आपकी मदद करना चाहते हैं उसके बाद Final year students, nurses and doctors.
जी।
यहाँ पे काफी पढ़ाई आपके माध्यम से हो जाती है। हमें भी अपने स्टूडेंट्स को तैयार करना चाहिए कि how to deal with this disease, how to have self safety from the disease despite fighting the battle in I C U and Covid I C U.
जी।
फिर हमें हर एक मेडिकल प्रोफेशनल यानी फर्स्ट ईयर से लेके इंटर्न तक उसको कोविड के बारे में बताना पड़ेगा, उसको वेंटिलेटर के बारे में बताना पड़ेगा, उसको बाईपैप के बारे में बताना पड़ेगा, उसको high flow oxygen and oxygen mask के बारे में बताना पड़ेगा, ट्रेन करना पड़ेगा प्रैक्टिकली, क्योंकि पेशेंट्स की जो सेवा आई सी यू में हो रही है उसके लिए सेवा भाव भी यानी मेंटल एटीट्यूड भी चेंज करना पड़ेगा। और जब जैसे मेरे को आज डिमांड आ गई कि आपके फाइनल ईयर मेडिकल स्टूडेंट्स जो हम ये जो डी आर डी ओ ने हॉस्पिटल लगाया है हिसार में, इसमें उनको इस्तेमाल करेंगे और आपके इंटर्न्स भी दो।
जी।
तो ऐसे हालात में trained to the teeth and armed to the teeth हमने पॉलिसी अख्तियार करनी पड़ेगी। एंड if need भी, जैसे डॉक्टर सिंह कह रहे हैं कि आगे तो हालात बद से बदतर, ऐसे हालात में आयुष के डॉक्टरों को भी और कोई भी मेडिकल प्रोफेशनल्स को हम आपको फिर फौज का हवाला देंगे।
जी।
फौज यूनिफॉर्म पहनाती है और सेल्फ डिफेंस के लिए, यानी मैं डॉक्टर हूं, मेरे को भी जब मैं था तो मेरा पर्सनल वेपन था स्टेन स्टेन गन।
जी।
किस लिए कि आप कम से कम अपने आप को डिफेंड करने के काबिल हो, ताकि हॉस्पिटल पे भी हमले हो जाते हैं, बम्बार्डमेंट हो जाती है, तो आप अपना डिफेंस करें। इसलिए every medical professional has to be trained for first aid and to deal with the situation. ये है पार्ट ऑफ ट्रेनिंग। अभी लोग इसको बहुत लाइटली ले रहे हैं, बहुत लाइटली ले रहे हैं। मैं जाता हूं, जिम गया था तो मैंने पूछा बच्चों से कि भाई वेंटिलेटर क्या है, what is Covid, what is corona, तो responses were not very encouraging. I must say we should impress upon the training so that we can deal with the situation and we can deal with the situation subsequently.
जी।
फिर आपने कहा सेना का इस्तेमाल प्रॉपर टाइम पे नहीं किया गया।
जी।
मैं कहता हूं कि सेना तो एक तरह से फिक्स्ड डिपॉजिट होता है और लास्ट रिजॉर्ट होती है कंट्री की, उसमें जाके सेना का इस्तेमाल हो गया है।
जी। जी।
कहाँ हो गया है कि पहले तो ये जॉब है होम मिनिस्ट्री की, हेल्थ मिनिस्ट्री की, जहां तक सेना का सवाल
जी हमारा संपर्क टूट गया है जनरल साहब से, हम वापस उनसे जुड़ने की कोशिश करेंगे, लेकिन एम सी मिश्रा साहब से मैं अपनी चर्चा को आगे बढ़ाने की कोशिश करता हूं। मिश्रा साहब, उन्होंने कहा कि देश एक मानसिकता में आए, देश एक रूपता में आए, ये तमाम बातें जनरल साहब कह रहे थे। ये एकरूपता आएगी कैसे? डॉक्टरों के संदर्भ में हम बात कर रहे हैं, लोग केवल कोरोना से नहीं मर रहे हैं, कोरोना की लड़ाई में जिस तरीके से दूसरी लहर में उनकी जेब पर डाका पड़ रहा है, उनके साथ धोखा हो रहा है, इसको लेकर भी आप जैसे चिकित्सक क्या देख रहे हैं? बेतहाशा बिल पच्चीस हजार, पचास हजार, सत्तर हजार, एक एक लाख रुपए प्रतिदिन का चार्ज कर रहे हैं अस्पताल। क्या कहेंगे मिश्रा साहब, इस हिंदुस्तान के अंदर क्या जनता के स्तर पर ये अफोर्डेबिलिटी आप महसूस करते हैं? एक दूसरा, रेमडेसिविर के रूप में नकली इंजेक्शन एक लाख से ज्यादा खपा दिए गए देश के अंदर। आज जबलपुर में ही पांच सौ इंजेक्शन का सर्टिफाइड मामला खुलासा किया है पुलिस ने, एक अस्पताल के अंदर पांच सौ इंजेक्शन लगाए गए मरीजों को। किस स्तर पर ले जा रहे हैं हम, कैसे लड़ेंगे ये लड़ाई, और इसके संदर्भ में इतनी बड़ी बातें क्या कहेंगे आप जैसे अनुभवी चिकित्सक इस परिदृश्य पर?
नहीं, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है भारत में जो हम नहीं अभी तक कर पाए हैं।
जी।
एक नेशनल टास्क फोर्स जिसके ग्रुप्स होने चाहिए, मल्टीपल ग्रुप्स, एक मेडिकेशन देखेगा, एक ऑक्सीजन देखेगा, एक टीकाकरण देखेगा, एक रेमडेसिविर देखेगा, एक देखेगा।
जी
देखिए, यही फर्क है हमारे में और विदेशी पॉलिसी मेकर्स में, ये हम अभी सीख नहीं पाए हैं। मैं कल अमेरिका में अपने एक दोस्त से बात कर रहा था, मित्र से, कि भाई आपके इनिशियल कोविड प्रोटोकॉल में क्या क्या है, क्या क्या दवाइयां देते हैं।
जी
एन एच एस में रेमडेसिविर आज भी कोविड ट्रीटमेंट के प्रोटोकॉल में नहीं है।
जी।
एक और मोनोक्लोनल एंटीबॉडी यूज होती है टोसिलिजुमैब, वो ट्रायल फेज में कुछ संस्थानों में यूज हो रही है, रेंडमाइज कर रहे हैं, एक ग्रुप को दे रहे हैं, एक ग्रुप को नहीं दे रहे हैं। हमारे यहाँ क्या हो रहा है, डी सी जी आई खट से एक अभी एक चलन चल गया डी सी जी आई में भी, एक इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन उनको समझ में आ गया है अब वो पिछले जून से उस पर लगे हुए हैं, फटाफट इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन।
जी।
अरे भाई, इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन तो ठीक है, आप उसको बताइए ना कि किस तरह से इस दवा का प्रयोग होना चाहिए। आप ढाई सौ पे ट्रायल करके आपने एक जाइडस कैडिला की ड्रग को अप्रूव कर दिया, एक और ढाई सौ डेढ़ सौ का एक कोई ट्रायल हुआ, फिर एक आपने डी आर डी ओ की ड्रग को अप्रूव कर दिया। भाई ये क्या हो रहा है? तो अगर हम इसको इस तरह से करेंगे तो लोग तो इसको रूटीन ट्रीटमेंट मान लेते हैं फिर, और सब लोग रैम्पेंट इसको यूज हो जाएगा इसका।
स्टेरॉइड के साथ भी यही हो रहा है, कोई बत्तीस मिलीग्राम दो बार दे रहा है दिन में, कोई चौबीस दे रहा है, कोई कुछ और दे रहा है। तो कोई स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ कोविड प्रोटोकॉल जैसे आई सी एम आर ने पिछले वर्ष निकाला था, अब निकालना छोड़ दिया उसको। तो ये अगर आप लोगों के हाथ में दे देंगे, अच्छा फिर कॉस्ट तो देखिए, जो प्राइवेट सेक्टर है वो एक्सपेंसिव है बिल्कुल, जो शहरों में बना हुआ है कॉर्पोरेट सेक्टर वो बहुत महंगा है, मैं भी अफोर्ड नहीं कर सकता उसको, डॉक्टर सरमन सिंह भी अफोर्ड नहीं कर सकते, जनरल साहब भी अफोर्ड नहीं कर सकते उसको, अगर हमें अपनी जेब से देना पड़े। अगर हमें एम्स से नहीं मिला इलाज, जनरल साहब को आर्मी से नहीं मिला, तो हम पैसे दे के नहीं करा सकते इलाज आज की तारीख में। मेदांता में जाके मैं भर्ती नहीं हो सकता, क्योंकि मुझे मालूम है जितने मेरे बैंक में पैसे हैं दो एक हफ्ते में निकल जाएंगे सारे। तो ये तो मजबूरी की बात अलग है। फिर रेमडेसिविर का आपके आपके प्रोग्राम पे चर्चा की, बेफिजूल इसका बनाया इश्यू, इसको तो शुरू से ही कर देते कि भैया जो भी जिस ऑर्गेनाइजेशन यूज करना चाहता है वो ट्रायल मोड में करेगा इसको और बताएगा, और उसका ट्रायल का एथिकल अप्रूवल लेगा, उसमें जो भी रिक्रूटमेंट होगा उसकी इंफॉर्मेशन होगी। ऐसे नहीं है कि हर जगह बैठा हुआ आदमी रेमडेसिविर लिख रहा है और दे रहा है। तो ये फ्री फॉर ऑल जो हमारे यहाँ सिस्टम बन गया है, जिस पर कोई चेक बैलेंस नहीं है किसी का, कोई आंसरेबिलिटी नहीं है किसी की, वही प्लाज्मा के साथ है, मरीज के रिश्तेदार को दौड़ा दो, वो घूमता रहेगा शहर में, प्लाज्मा ढूंढ रहा है वो जाके, वो रेमडेसिविर ढूंढ रहा है, रेमडेसिविर को जो भी नकली रेमडेसिविर की कीमत दे रहा है वो तीस हजार रुपए, जो आठ सौ रुपए की दवाई है या कुछ है। तो ये हमने सिस्टम्स नहीं बनाए, उसका नतीजा ये है कि लोगों को उसको बहुत भारी कीमत देनी पड़ रही है, अपनी जान दे के भी, अपनी जेब दे के भी, और फिर भी उनको कोई कंफर्ट नहीं मिल रहा है। तो ये जो है हमको इस विषय में गहराई से अब कम से कम इस महामारी के बाद शायद लोग सरकारों को भी समझ में आए कि भाई स्वास्थ्य पर खर्चा करना पड़ेगा, ऐसे खाली कहने से नहीं होगा, दो परसेंट डेढ़ परसेंट बजट में डालने से नहीं होगा, पांच परसेंट करना पड़ेगा इसको। उसी प्रकार से ह्यूमन रिसोर्स की आपको कैपेसिटी बिल्ड करनी पड़ेगी। सडनली आप कहिए सात सौ बेड का अस्पताल बना दो कोविड का, अभी जनरल साहब बता रहे थे कहाँ से तो डॉक्टर आएगा उसके लिए, कहाँ से तो नर्स आएगी उसके लिए, आपके पास साधन तो सीमित है, उनको कितना स्ट्रेच करेंगे आप? अच्छा, फाइनल ईयर के स्टूडेंट से या फोर्थ ईयर का स्टूडेंट सडनली आप क्रिटिकल केयर एक्सपर्ट बना देंगे उसको, वो नहीं बन सकता। उससे तो आप ऐसे काम करा सकते हो कि भाई कॉल सेंटर खोल दो, ट्रेनिंग देके बैठा दो, वो कम से कम लोगों को जवाब देते रहे उसमें कि भाई बुखार है, बुखार के लिए ये कर लो, आपका ऑक्सीजन कितना है, ये दवाई देनी है, ये दवाई नहीं देनी, उनको ट्रेनिंग करके आप बैठा दीजिए। इनको जो ट्रेंड लोग हैं वही क्रिटिकल केयर में ठीक से कर लें, ये भी बड़ी बात है तो हमारे यहाँ समस्या ये है कि क्राइसिस में ये सब बातें डिस्कस होती हैं।
जी।
जैसे जनरल साहब ने कहा कि if you sweat in peace you don't bleed in war, तो यही स्वास्थ्य के लिए भी अप्लाई होता है कि अगर आपने तैयारी की होती तो हमारा देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर हेल्थ का चाहे सरकारी क्षेत्र, मैं तो मेडिकल सरकारी मेडिकल कॉलेज में पढ़ा हूँ, मुझे पता है यूपी में बीस बीस साल तक फैकल्टी अपॉइंटमेंट ही नहीं होते थे, एक एक फैकल्टी से एक एक डिपार्टमेंट चलता होता था। इतना क्लोजली मैंने तो देखा है, इसीलिए मैं यूपी से बाहर निकला कि मैंने यूपी में नौकरी करनी नहीं है, क्योंकि वहां पे जाइए डायरेक्टरेट में घूस दीजिए, फिर आपका ट्रांसफर रुकेगा, फिर ट्रांसफर होगा, ये कौन करता रहेगा वहां पे। तो ये बहुत सारी समस्याएं हैं स्वास्थ्य के क्षेत्र में भी, इतना आसान नहीं है। यहाँ पे बैठ के हम आइडियल बात कर सकते हैं, लेकिन उस आइडियल से बात करने से आइडियल नहीं बनेगा, उसके लिए स्वेट करना पड़ेगा, पीस टाइम में करना पड़ेगा। हम मैं सबसे जब से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से पूछता हूँ, ये बहस आपने पीस टाइम में कितने बार करी जो आप कर रहे हैं? कोई किसको ही नहीं करता, किसी पर टाइम ही नहीं है हेल्थ के लिए, चैनल पर भी टाइम नहीं है हेल्थ के लिए। वो तो अभी कोविड हो गया इसलिए आप लोग चर्चा कर रहे हो, नहीं किस पे टाइम है स्वास्थ्य पे चर्चा करने के लिए? किसी पे टाइम नहीं है स्वास्थ्य पे बोलने के लिए। फिर कोई एक केस कहीं हो जाता है, उसकी वीडियो दिखा के बार बार फिर दिन भर चला देते हैं उसको, तो उससे समस्या का समाधान नहीं होना है। इसको जब तक सब लोग पब्लिक इलेक्शन में इश्यू नहीं बनता है स्वास्थ्य के भी, जैसे आप देखिए यूके में पार्टी हारती है जीतती है स्वास्थ्य के मुद्दे पे, यहाँ पे कौन पूछता है? यहाँ पे वोटिंग आपको भी पता है कैसे होती है। तो जब इस तरह से जो लोग, फिर लोगों को वही मिलता है जो लोग डिजर्व करते हैं, फिर उसमें हम क्यों रोते हैं फिर जब समस्या होती है? तो ये हमें बहुत गहन इसका विचार करना पड़ेगा कि अगर ठीक करना है स्वास्थ्य को तो उस वक्त उस पर हमें लगाना होगा, अपना एसेट लगाना होगा, उसको बनाना पड़ेगा कि ये बहुत महत्वपूर्ण विषय है स्वास्थ्य सबके देश के लिए। और ठीक है, ये सरकार आने के बाद एम्स की संख्या बढ़ी है, लेकिन उन संस्थानों को बनने में तो अभी बीस वर्ष पच्चीस वर्ष लगेंगे, वो एकदम से नहीं। जैसे डॉक्टर सरमन सिंह अपना दे रहे हैं योगदान वहां पे, एम्स भोपाल को ऊपर करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उसमें समय लगता है। अब एम्स दिल्ली जो आज बना है उन्नीस सौ छप्पन में शुरू हुआ था, तब इतना बन पाया है वो। इन संस्थानों को भी मान लीजिए उससे आधा भी टाइम लगेगा तो तीस वर्ष तो हमें देने पड़ेंगे उसको बनने के लिए। तो ये एकदम से हम कहें कि सब कुछ अच्छा हो जाएगा, एकदम से तो नहीं होगा, लेकिन हाँ अगर उस पर अटेंशन होगी, जैसे अब इस गवर्नमेंट ने हर राज्य में एक एक एम्स की व्यवस्था की है, कुछ राज्यों में एक से ज्यादा भी एम्स बने हैं, कुछ और हॉस्पिटल्स को भी अपग्रेड किया गया है, डॉक्टर मनमोहन के सिंह के टाइम से भी किया गया वो।
जी।
तो ये स्वास्थ्य के दिशा में थोड़ा कदम हुआ है, लेकिन फिर भी अगर आप एलोकेशन देखिए फेडरल बजट में तो वो दो परसेंट से अभी भी कम है, डेढ़ परसेंट है, और तीन चार परसेंट हम आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेंस करते हैं, तो हमारा टोटल जो जी डी पी का आता है भारत में वो कोई चार पांच परसेंट आता है। तो इसको हमें बढ़ाना पड़ेगा। देखिए इतना बड़ा देश है, रिसोर्सेज साधन हमारे पास बहुत सीमित है, उनको ठीक कर। अच्छा, प्राइवेट मेडिकल कॉलेज के हॉस्पिटल्स, डॉक्टर हिमांशु आपने, आप पता नहीं कितना आपने देखा है, अंडर यूटिलाइज्ड है, सब ऑप्टिमली यूटिलाइज्ड है, रिसोर्सेज हैं वहां पे।
जी।
हम मैं बार बार कह रहा हूं, मैंने डॉक्टर विनोद पॉल को भी ये कहा है, भैया इनको इस्तेमाल करो, इनके पास फैकल्टी है, इनके पास रेजिडेंट्स हैं, इनके पास नर्सेज हैं, इनके पास नौ सौ बेड का अस्पताल है, खाली पड़ा होता है, आप क्यों नहीं उनको सरकारी अस्पताल से डाइवर्ट करते मरीजों को। तो ये पूरा एक कंसर्टेड एफर्ट जब तक नहीं होगा तब तक हम हम इसमें।
जब तक सामूहिक प्रयास नहीं होगा तब तक समाधान नहीं निकलेगा। मिश्रा साहब इस बात पर नाराज हैं कि जब सही समय था उस समय पर तो आपने तैयारी की नहीं, अब जब युद्ध के हालात है तब जाके सवाल उठा रहे हैं, तो इस समय सवाल उठाने से क्या मिलेगा, जो वत्स साहब का कहना था। लेकिन मैं डॉक्टर सरबन सिंह, सवाल तो इसलिए उठाने पड़ेंगे ना कि लोग भुगत तो अभी रहे हैं, लोग अभी तकलीफ के दौर से गुजर रहे हैं, और इसके बीच बीच में लोग ये दावा करने के लिए भी खड़े हो जा रहे हैं कि देखिए हम जंग कितने बेहतर तरीके से जीत रहे हैं। जब पहली महामारी का दौर था, पहली लहर का दौर था, तो हाईएस्ट केसेस संतानवे हजार प्रतिदिन आए थे, और उसके बाद अभी जो दौर चल रहा है उसमें साढ़े तीन लाख चार लाख। तो अभी तमाम राज्यों के मुख्यमंत्री या केंद्र के मंत्री दस बीस हजार केस भी कम आ रहे हैं तो तुरंत प्रेस कॉन्फ्रेंस करके खड़े हो जा रहे हैं, देखिए हालात अब काफी सुधरने लगे हैं, देखिए केस कम आने लगे हैं। बाद में जब पड़ताल करते तो पता चलता है कि कल टेस्टिंग ही नहीं हुई, केस निकलते कैसे। तो इस प्रकार से जो आंकड़ों का मकड़जाल इस समय चल रहा है, इसको चिकित्सा जगत कितना अच्छा मान रहा है, कितना बेहतर मान रहा है, क्या इससे हम लोगों का मनोबल बढ़ रहा है? आंकड़े कम बताए जाएंगे तो इससे मन के स्तर पर हमें जरा शांति रहेगी, हमारा जो आत्मविश्वास है वो बना रहेगा। आंकड़े झूठे हैं तो क्या हुआ, आत्मविश्वास तो मजबूत बना हुआ है। क्या इस थेरेपी की ओर चल रहा है क्या देश का चिकित्सा जगत शासन तंत्र के साथ मिलते हुए? ये आपसे सवाल है।
डॉक्टर हिमांशु, आप मुझसे ऐसा टफ क्वेश्चन पूछ लेते हैं जो मैं सरकारी नौकरी रहते हुए नहीं दे पाता हूँ, फिर भी मैं देता हूँ।
जी।
ये मेरे दोनों रिटायर्ड लोग हैं, ये बहुत अच्छी तरह दे सकते हैं और उन्होंने बड़े सबसे बोल भी दिए, ऐसा नहीं उन्होंने बहुत बढ़िया बढ़िया बोल दिया।
जी।
लेकिन मैं फिर भी कहना चाहूंगा कि देखिए, एक जो इशू है मेरे ख्याल से हम तीनों उस पर भी करना चाहेंगे जो बार बार उठता है, लेकिन शायद हम आपके माध्यम से, because आज टाइम है, अदरवाइज सबके पास वही म्यूटेशन और ये सब चीजों का टाइम होता है, इसके लिए टाइम नहीं होता।
जी।
डॉक्टर वत्स ने बहुत अच्छी बात कही और जो डॉक्टर मिश्रा ने और हमारे सारे कलीग्स कई बार उठाए हैं कि कई बार ऐसा होता है कि हमारे मेडिकल फ्रेटर्निटी डिमोरलाइज भी हो रही है, और डिमोरलाइज आप because Chhattisgarh Madhya Pradesh को कवर करते हैं, दिल्ली में फॉर्चुनेटली ये नहीं है इस तरह से, और मैं एक सेंट्रल इंस्टीट्यूट को हेड करता हूं, लेकिन स्टेट में आपको अच्छी तरह से पता है कि किस तरह से उनको ह्यूमिलिएट किया जाता है।
जी। जी।
एक young B A pass I A S officer किस तरह से एक जो सिक्सटी ईयर के जो सीनियर प्रोफेसर को किस तरह से ह्यूमिलिएट कर देता है।
जी।
आज रेमडेसिविर, टोसिलिजुमैब, कॉर्टिकोस्टेरॉइड सारा एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट डायरेक्ट करता है कि उसको मिलेगी, डॉक्टर की मर्जी से नहीं मिलेगी, कलेक्टर देगा, एस डी एम देगा, एस डी एम आकर के कहता है इतने बेड बढ़ा दो, इतने बेड कम कर दो, इतने आई सी यू कर दो, इसमें वेंटिलेटर ये लगा दो।
जी।
तो ये इस देश की विडंबना है, ये इस देश की विडंबना ही कह सकता हूं मैं, इससे ज्यादा मेरे पास कोई कठिन शब्द या जो हार्ड वर्ड नहीं है मेरे पास। इस देश की विडंबना है। हम दूसरे देशों से, अच्छे देशों से हम सीखते नहीं हैं। कुछ हमारे पड़ोसी देश भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन हम उनको अपना एनिमी मान लेते हैं, अपना दुश्मन मान लेते हैं। लेकिन मेरा मानना तो ये है, बच्चा विश्वास से एग्री करेंगे और हमारी अगर पुरातन में चले जाएं तो रामायण में भी कहा है रावण ने भी कहा है कि अगर अच्छी विद्या किसी के पास है, दुश्मन के पास भी है, तो उससे सीखनी चाहिए।
जी,
लेकिन हम ऐसा नहीं करते। हम अनफॉर्चुनेटली अपने जो जिसमें कहते हैं, जिसको कहते हैं हिंदी में क्या कहेंगे, घमंड में ज्यादा है कई बार में हम बहुत घमंड में आ जाते हैं और यही कारण है कि इस आज की डेट में जो हो रहा है, जो आपने कहा, मैं नहीं कहना चाहता हूं, दोनों आ, मेरे सीनियर्स बोल चुके हैं कि किस तरह से, और आपने भी बहुत अपने इंट्रोडक्शन में बोल दिया क्या क्या लोगों ने क्या क्या बोल दिया था, ये हो गया वो हो गया, वो मैं रिपीट नहीं करना चाहता हूँ अपने मुंह से, because I am serving person, but definitely बात हो चुकी है तो मैं उसको जस्ट एंडोर्स कर रहा हूँ कि दोनों लोग कह चुके हैं, वो बात हुई है और उसी की वजह से मैसेज इतना पब्लिक में भी गलत चला गया कि पब्लिक ने सोचा अरे ये कह रहे हैं, हो गया खत्म, हम भी चलो ऐसा करते हैं, तो सारा मास्किंग छोड़ दी, बिल्कुल हैंड सैनिटाइजेशन का कॉन्सेप्ट खत्म हो गया, मैरिजेस बड़ी बड़ी होने लग गई, पार्टियां होने लग गई, बहुत बड़े बड़े।
जी।
आप देखिए कि जब कुंभ का मेला हुआ, हमने कितनी बार जिस दिन से हुआ, मैंने खुद और मेरे कितने एक्सपर्ट पैनल्स जिसमें आए, जिसमें मैं भी था पार्ट, हर एक ने कहा कुंभ मेला को खत्म कीजिए या इसको जस्ट एक नॉमिनल नामांकित करने के लिए या जो एक प्रतीकात्मक रखने दीजिए इसको, लेकिन नहीं हुआ उसका। उसी तरह से अब जिस तरह से हो रहा है, बहुत सारी चीजें अनफॉर्चुनेटली ऐसी हो रही हैं जिस तरह से नहीं होनी चाहिए, लेकिन कोई, मुझे लगता है will power शायद, हमें नहीं लगता कि will power है, हम लोग चिल्लाते हैं लेकिन चिल्लाने के बाद मुझे नहीं लगता कोई इस पर एक्शन होता है। दूसरी चीज जो मैं बहुत इंपॉर्टेंट है, जो तीसरी लहर की, because आपका मेन मुद्दा ये है तो मैं उस पर आना चाहूंगा। तीसरी लहर में अभी जो हम बात कर रहे हैं कि धीमे धीमे हम लगाएंगे, तीन महीने में लगाएंगे, चार महीने, ये बहुत बड़ा, मैं दोबारा एक वार्न कर रहा हूं कि यहाँ पर हम अगर छह महीने में वैक्सीनेट करेंगे तो उसका वैक्सीन का कोई मीनिंग नहीं है। I am telling you, कोई मीनिंग नहीं, because mutation होते रहेंगे, पुरानी वैक्सीन से जो इम्यूनिटी बनेगी उसका वो नल एंड वॉइड हो जाएगी, उसका कोई मीनिंग नहीं रहेगा। इसलिए अगर हमको वैक्सीनेट करना है तो within two three maximum three three months में सारी पॉपुलेशन को करना चाहिए, उसको बार फुटिंग पे करना चाहिए था। लेकिन हुआ क्या कि हमारे पास वैक्सीन ही नहीं है। पहले हमारे पास इशू ये आ रहा था कि जब पैंतालीस से साठ वाली की हुई थी जो दूसरे लोगों के लिए फ्रंट वॉरियर्स के लिए हुई थी, तो तब हमारे पास सफिशिएंट वो नहीं थे लगवाने वाले, डोज हमारे पास नहीं।
जी,
फिर जब ये बात आई कि डोज अब इतनी है और दूसरों को खोल देते हैं, मैं भी कहा था कि बिल्कुल नेचुरली दूसरों को भी अलाउ कर देना चाहिए, लेकिन जब अलाउ हुई तो अब हमारे पास हमको क्यों नहीं, डॉक्टर साहब ने, मिश्रा साहब ने बिल्कुल सही कहा, डी सी जी आई अगर डी सी जी आई करता है तो हमारी दो वैक्सीन जो बाहर हैं मॉडर्ना एंड फाइजर, उनको क्यों नहीं ले आते?
जी जी
उनको ले, उनके पास प्रोडक्शन की कैपेसिटी हमारी कंपनियां नहीं कर पा रही हैं। दूसरी चीज, हमको because mutation भी डबल म्यूटेशन ट्रिपल म्यूटेशन हो गया, तो हमारी नेचुरल कोविशील्ड है उसमें पॉसिबिलिटी बहुत लगती है मुझे कि हो सकती है, लेकिन कोवैक्सीन जो हमारी इंडिया की वैक्सीन है, because उसमें सारा वायरस ही उसको आ, करके केमिकली ट्रीट करके उसको किल किया जाता है, तो उसमें म्यूटेंट वायरस को लेकर के नई वैक्सीन बननी चाहिए, मेरा मानना ये है। और मैं आपके माध्यम से ये कह रहा हूँ कि सरकार अगर सुन लेगी तो ये अच्छा रहेगा। अगर पुराने वही सीड, जो पुराना सीड है, पुराने सीड की वैक्सीन बनती रहेगी तो उसका एक दो महीने के बाद उसका एस्केप कर रही है वो वो वैक्सीन का कोई फायदा नहीं होगा।
जी
तो इसलिए नए सीड लेकर के नए सीड वैक्सीन बननी चाहिए वैक्सीन, और तभी मुझे लगता है कि इसको होना चाहिए। और बार फुटिंग पे आर्मी को लेकर के कुछ ऐसे इंजेक्टेबल डिवाइसेस करनी चाहिए जिसमें मल्टीपल इंजेक्शन क्विकली लग जाए। जो टिपिकल स्टैंडर्ड तरीके से जो वैक्सीन लग रही है, सिरिंज में भरिए फिर निकालिए फिर लगाइए, इस तरीके से करोड़ों लोगों को इंडिया जैसे देश में नहीं लग सकती।
जी
हमको उसमें भी एम एस ई एम या जो हमारे कोई इनोवेटर्स उसको आगे आना पड़ेगा और उसमें कुछ इस तरह से जो इंजेक्टेबल्स डेवलप करने पड़ेंगे जो क्विकली हमारी जो इस तरह से वैक्सीन डिलीवरी।
बड़ी महत्वपूर्ण टिप्पणी की है डॉक्टर सरमन सिंह, जो एम्स भोपाल के निदेशक हैं, अपनी सरकारी नौकरी की सीमाओं में रहते हुए भी हालात से व्यथित होकर स्पष्ट टिप्पणी कर रहे हैं। जिस वैक्सीनेशन कार्यक्रम को दुनिया में सबसे बड़ा हथियार माना जा रहा है, अगर वो निश्चित अवधि के अंदर पूरे देशवासियों के संदर्भ में लागू नहीं होता है तो ये हथियार भी भोतरा साबित होगा। मेरे साथ में जनरल वत्स जुड़े हुए हैं। वत्स साहब, आपसे सवाल है, वैक्सीनेशन के संदर्भ में जब पैंतालीस साल से ऊपर के लोगों को वैक्सीन लग रहा था तो हम तीस पैंतीस लाख लोगों को वैक्सीन लगा ले रहे थे। हमने अठारह साल की सीमा कर दी है, बीस लाख के आसपास की संख्या जा रही है। एक सौ छत्तीस करोड़ के देशवासी, नब्बे से सौ करोड़ लोगों को वैक्सीन लगनी है। चार महीने हो चुके हैं। देश का वैक्सीनेशन कार्यक्रम दुनिया का सबसे बेहतरीन वैक्सीनेशन कार्यक्रम है, ये कहने वाले तमाम राजनेता ये बताएंगे कि इन चार महीने में हम कुल तीन करोड़ चौवन लाख लोगों को दो डोज लगा पाए हैं। कुल तीन करोड़ चौवन लाख लोगों को। इस दर से चले तो कहां पहुंचेंगे? और आपके पुराने साथी डॉक्टर सरमन सिंह जो चिंता व्यक्त कर रहे हैं, उन चिंताओं से कितना वाबस्ता है डी पी वत्सव?
देखो, मैं एक तो डॉक्टर सरवण सिंह की बात इन्होंने कहा कि इतने हाई ग्रेड प्रोफेशनल्स को और एक ब्यूरोक्रेट हेड करता है, ओवर रूल करता है, उसका हरियाणा सरकार ने जवाब तलाश किया है।
जी जी
हमारे पास जो आई ए एस ऑफिसर्स हैं और जो डॉक्टर्स हैं, हमने उन्हीं को लगा दिया है, यानी कि deputy commissioner Hisar doctor Priyanka Soni, doctor Aditya Dahiya Jind के डी सी, इसी तरह मेडिकल सर्विसेज जो सी एम के एडिशनल चीफ सेक्रेटरी हैं वो अमित अग्रवाल, और इसी तरह doctor Saket Kumar, a paediatrician, is heading the procurement department.
जी, जी,
यानी हमने अपने डॉक्टर्स की जो ब्यूरोक्रेट्स हैं उनको प्रॉपरली यूटिलाइज किया है और उन सब के ऊपर आप तो पॉलिटिशियन को ब्लेम तो करेंगे, मगर I being a doctor मैं उनको कोऑर्डिनेट जरूर करता हूं कि भाई डॉक्टरों की आपको बात माननी पड़ेगी।
जी, जी।
और जैसे वार में फौज की कीमत होती है, इसी तरह मैं तो डॉक्टरों को ये कहता हूं कि आप लड़ाई लड़ रहे हैं और आपके लिए बेस्ट मौका है, इवन मेडिकल स्टूडेंट्स, इंटर्न्स के लिए भी प्रैक्टिकल सीखने का मौका है दूसरी बात, मैं बीच में आपसे डिस्कनेक्ट हो गया था।
जी। जी।
जहां तक सेना के इस्तेमाल का सवाल है, सेना का इस्तेमाल हमारे तीन सौ हॉस्पिटल्स हैं, उनमें पैंतीस हजार बेड है वो अभी रिजर्व में है, मगर बड़े हॉस्पिटल्स का इस्तेमाल हो रहा है, रादर ओवरफ्लोइंग।
जी, जी।
हमने पटना में, अहमदाबाद में, लखनऊ में, वाराणसी में, दिल्ली में जो डी आर डी ओ ने पाँच सौ टू एक हज़ार बेडेड हॉस्पिटल बनाए हैं, उसको सेना के डॉक्टर, सेना की नर्सिस और सेना के nursing assistants and paramedical staff man कर रहा है और चला रहा है।
जी,
वो पहले भी दिल्ली में कोविड हॉस्पिटल जो डी आर डी ओ का था हमने चलाया था आगे भी हमारी ट्रेनिंग जारी है।
जी।
अब you are coming to vaccination. Vaccination के डोज तो मोर देन सोलह करोड़ लग गए, but as you rightly said कि भाई साढ़े तीन करोड़ लोगों का हुआ है, तो इसमें what I foresee, क्योंकि अब मान तो नहीं रहे, मगर जिस तरह से गांव में फैल गया, जैसे रोहतक का एक गांव है टिटोली, उसमें पचास तो डेथ हो चुकी, ऐसे हालात में तो कम्युनिटी स्प्रेड हो गया।
जी, जी,
तो कम्युनिटी स्प्रेड से एक बात जरूर है कि सौ में से निन्यानवे सेफ है, निन्यानवे वो बचेंगे, मरेंगे नहीं, तो उनको एक तरह का वैक्सीनेशन ही लग गया, इम्यूनिटी तो डेवलप हुई दूसरी बात, मैं एक दिन स्टेटिस्टिक्स देख रहा था जब एम सी आई को हम हटा रहे थे, निरस्त कर रहे थे, कि हिंदुस्तान में ढाई करोड़ लोग पैदा होते हैं और सत्तानवे लाख से एक करोड़ तक की सालाना डेथ होती है ऐसे हालात में जहां तक कोविड का सवाल है, वो तो अभी ढाई लाख के करीब, मे बी मोर, बट मैं स्टिल कहूंगा कि जो हो रहा है वो तो सबको नजर आ रहा है।
जी, जी। जी, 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 जी। जी, जी।
मैं भी देख रहा हूं कि कल मेरे साथ बात कर रहा था मेरा दोस्त और आज नहीं है, अब फेसबुक के उसका फोटो आ गया कि इनको तो श्रद्धांजलि दो।
जी, जी, जी।
ऐसे हालात में भी हमें खौफजदा होने की जरूरत नहीं है कि उधर से वैक्सीन, यानी मल्टी प्रोन अटैक है, मल्टी प्रोन्ड अटैक, हमारी पब्लिक का कोऑपरेशन, हमारे डॉक्टर्स नर्सिस का कोऑपरेशन, फॉरेन एड का कोऑपरेशन एंड हमारी रिसोर्सेज मोबिलाइजेशन।
जी,
जैसे सात हजार टन ऑक्सीजन हम पैदा तो करते हैं देश में, मगर वो होती है साउथ में और पूर्व में, उसको मोबिलाइज करके दिल्ली नॉर्थ में लाना, बॉम्बे ले जाना, ये एक बड़ी समस्या है जिससे we will be able to deal.
जी, जी,
अब तो ऑक्सीजन ट्रेन चली है, बट मैं ये जरूर कहूंगा कि ब्यूरोक्रेट से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वक्त आपको medical administrator, specialist and health care givers को प्राइम इंपॉर्टेंस देनी पड़ेगी।
जी,
जहां तक वैक्सीनेशन का सवाल है, मैंने कहा कि कुछ हर्ड इम्यूनिटी डेवलप हो, कुछ इंफेक्शन से, कुछ हमने वैक्सीनेशन दे दिए, विदेश से वैक्सीनेशन आ रहे हैं, तो हम उसको अंडर प्रॉपर प्लानिंग इस लड़ाई से लड़ते रहें।
इस लड़ाई से लड़ते रहे, ये बस आपका कहना है।
जहां तक थर्ड
कई सारी बातें उन्होंने कही, लेकिन मैं कार्यक्रम को समाप्त करने की प्रक्रिया में डॉक्टर एम सी मिश्रा साहब के पास आना चाहता हूं। मिश्रा साहब, लेकिन उससे पहले जो वत्स साहब ने कहा, डॉक्टर सरमन सिंह जी ने भी कहा कि मेडिकल के लोगों को आगे बढ़कर उनके हाथ में चीज़ें देनी चाहिए। किस देश में हम ये बात कर रहे हैं? उससे पहले दो बयान सुनवाता हूं मिश्रा साहब और फिर आपसे बात करता हूं। एक बार सुनिए, इस देश के जो प्रिंसिपल एडवाइजर साइंटिस्ट हैं, जिन्होंने तीसरी लहर की बात करके उसे सुर्खियों का किस्सा बनाया पांच मई को, और सात मई को अपनी बात क्या कही, दोनों बयान आपको सुनवाता हूं, एक बार सुने।
Where does SARS coronavirus two go from here? A phase three is inevitable, given the high levels of circulating virus, but it's not clear on what time scale this phase three will occur. Hopefully, incrementally, but we should prepare for new waves. Previous infections and vaccines will cause adaptive pressure on the virus for new kinds of changes which try to escape it. And therefore, we should be prepared by scientifically to take care of that. The third wave may not happen in all the places or indeed anywhere at all. It depends much on how effectively the guidance is implemented.
तो ये के विजय राघवन साहब हैं, पांच मई को बोल रहे हैं कि आएगी ही, और सात मई को कह देते हैं पता नहीं आएगी भी तो कहां आएगी, कितनी आएगी। ऐसे देश में कोई स्पष्ट नीति के साथ में, ये हमारे सबसे बड़े एडवाइजर हैं और उनके दो दिन के अंदर ये दो बयान हैं, कैसे भरोसा कर लें? सुरक्षित हाथों में है मिश्रा साहब हम लोग।
देखिए, सुरक्षित जनरल साहब ने भी बताया, डॉक्टर सरमन सिंह भी कह रहे हैं, और हमारे वैज्ञानिक लगातार जीनोमिक सीक्वेंसिंग शुरू हो गई है। जो डॉक्टर सरमन सिंह इशारा कर रहे थे कि जीनोमिक सीक्वेंसिंग लगातार बढ़नी चाहिए, और जैसे आज को एक खबर आई कि जो वैक्सीन है ये डबल म्यूटेंट को स्किप कर रही है, तो ये समस्या आएगी डॉक्टर हिमांशु, ये कॉमन है।
जी जी। जी। जी।
अगर आप फ्लू की वैक्सीन देखिए तो प्रतिवर्ष वो नई वैक्सीन उनको लॉन्च करनी पड़ती है, क्योंकि वायरस अपना चरित्र बदल चुका होता है।
जी।
यही हमें Corona Virus के संदर्भ में भी यही करना पड़ेगा कि मान लीजिए छह महीने पहले मुझे जो वैक्सीन मिली, छह महीने बाद मुझे एक नई वैक्सीन मिलेगी बूस्टर के तौर पे, और इस वैक्सीन, कोविड की जो वैक्सीन है उससे किसी को बच नहीं सकते, हम सबको लगवानी ही पड़ेगी, चाहे जितना काम करे या ना करे, क्योंकि इतना इन्फेक्शस है।
जी। जी।
और फिर जो इसकी मॉर्टेलिटी, जो इसकी निमोनिया का इश्यू है, वो देखते हुए vaccination, vaccination and vaccination is the only answer. I C U में कोविड का इलाज नहीं है, ये मैं बता देता हूँ।
जी।
जो आदमी आई सी यू में चला जाता है कोविड का, डॉक्टर सरमन सिंह को भी पता होगा कितनी मॉर्टेलिटी है वहां पे, ये हमको सबको पता है।
जी। जी।
अगर आई सी यू से बच के, पहले ही से बच के निकल आएगा तो निकल आएगा। आई सी यू में ज्यादातर जो सीवियर निमोनिया के रोगी हैं उन वो बहुत मुश्किल है, नब्बे परसेंट ये हमारा भी एक्सपीरियंस है, यू के का भी ये एक्सपीरियंस है, यू एस ए सब जगह का ये एक्सपीरियंस है। इसीलिए high flow oxygen nasal cannula से, बाईपैप से, नॉन इन्वेजिव वेंटिलेशन से, और उससे भी पहले अगर आप ऑक्सीजन ठीक कर लें, घर पे कर लें, अस्पताल में कर लें, ज़्यादातर रोगी, जैसे जनरल साहब ने कहा, मैं एग्री करता हूँ, सौ में से निन्यानवे लोग इस पेंडेमिक में भी बचे हैं और बचेंगे आगे भी।
जी।
लेकिन चूंकि हमारे पास साधन अपर्याप्त है, इतने बड़े डिजास्टर में देखिए क्या होता है, ये डिजास्टर सिचुएशन है।
जी।
डिजास्टर में फंडामेंटल प्रिंसिपल होता है greatest good for greatest number of people, उस पर हमें काम करना है।
जी।
और जैसे जनरल साहब ने भी कहा कि ठीक है मृत्यु हो रही है, लेकिन उससे हमको विचलित नहीं होना है, हमको ये देखना है कि कैसे बचा सकते हैं ज्यादा लोगों को, तो वो वैक्सीनेशन से ही बचा सकते हैं। उसके लिए हमारे पास नहीं है तब तक ये वाली वैक्सीन हमें काम आएगी और इसका प्रयोग पूरी तरह से होना चाहिए। कम से कम डिस्टेंसिंग नहीं भी हो तो ये प्रयोग बहुत जरूरी है।
मैं एक सवाल करता हूं मिश्रा साहब, हमने अभी बात की, सरमन सिंह साहब ने भी बात कही कि प्रशासनिक अधिकारी तय कर रहे हैं, अगर डॉक्टर भी हो जा रहे हैं तो हमारे हिस्से में आ क्या रहा है? इस देश के स्वास्थ्य मंत्री कोई पूर्व आई ए एस अधिकारी नहीं बल्कि पेशे से चिकित्सक है। नाम उनका डॉक्टर हर्षवर्धन है, बड़ा सम्माननीय नाम है। लेकिन वो कर क्या रहे हैं? एक आयुर्वेदिक दवा के लॉन्चिंग का कार्यक्रम का हिस्सा बन रहे हैं और बता रहे हैं कि इस दवा के खाने से कोरोना खत्म हो जाता है। उस कार्यक्रम में उनकी भागीदारी है। उनके रहते हुए जिस प्रकार के फरमान अलग अलग समय पर आ रहे हैं, तो कुल मिलाकर देश भ्रमित नहीं है क्या? क्या आप नहीं मानते कि वाकई हम एक भ्रम के दौर से गुजर रहे हैं ऐसी महामारी के दौर में?
देखिए, इसके लिए हमको सीख लेनी पड़ेगी। जो प्रेसिडेंट बाइडन का आप देखिए, जो उन्होंने जिस तरह से बिहेव किया है after he took over as president of United States, Anthony Fauci जो इनके नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के डायरेक्टर हैं, हम सबको पता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप से उनके जो संबंध थे बहुत अच्छे नहीं रहे, क्योंकि वो साइंस की बात करते थे, प्रेसिडेंट ट्रंप साइंस से बहुत दूर बात करते थे।
जी जी जी
कभी सैनिटाइजर दे देते थे लोगों को, कभी हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन पे फोकस कर दिया उन्होंने, तो ये सब हुआ। और जो एंटोनी फॉसी है, उन्होंने साइंस, प्रेसिडेंट बाइडन ने कहा भाई हमको जो ये राय देंगे हम करेंगे, वैक्सीन बन गई, वैक्सीन लग गई वहां पे, उनकी स्थिति बहुत अच्छी है।
जी
ठीक है, उनकी जनसंख्या हमसे एक चौथाई है, वो अलग बात है, और वो विकसित देश है, उनके पास साधन बहुत ज्यादा हैं, लेकिन जिस अवस्था से हम गुजर रहे हैं उससे यू एस ए भी गुजरा है, उससे यूरोप भी गुजरा है।
जी
इतने साधन होते हुए भी, इतनी जनसंख्या कम होते हुए भी, वो कोई कॉन्सुलेशन का हमें सर्टिफिकेट नहीं चाहिए वहां से, लेकिन लोग जो यहाँ बहुत ज्यादा उम्मीद करने लगते हैं कि दस गुना आपको जरूरत पड़ जाए तो वो रिसोर्स भी पैदा हो जाए, वो नहीं होगा।
जी
वो हम कोई भी मंत्री हो, कोई भी सेक्रेटरी हो, कोई भी डायरेक्टर जनरल हो हेल्थ सर्विस का, वो नहीं होगा। हमें मानना पड़ेगा कि ये डिजास्टर सिचुएशन है। अगर हम ज्यादातर लोगों को बचा ले जाते हैं इसमें से, जो भी पॉलिसी लगाएंगे तो वो वैक्सीनेशन की पॉलिसी, वैक्सीन बन गई, पहले तो हमें भरोसा नहीं था कि हमारे पास वैक्सीन आएगी, लेकिन आ गई है तो अब उसका इस्तेमाल तो सुचारू रूप से हो जाए कम से।
जी सुचारू रूप से हो जाए। ये मिश्रा साहब का कहना है। मिश्रा साहब का कहना है कि हमें ये समझना चाहिए कि हमारे संसाधन सीमित है, हमारी आबादी बहुत ज्यादा है, पर दिक्कत इस बात की है इस देश के अंदर का कि डॉक्टर एम सी मिश्रा या डॉक्टर सरमन सिंह या lieutenant general doctor D P Vats साहब जैसे बुद्धिमान चिकित्सक, अनुभवी चिकित्सक ये बात खुले मन से खुले मंच पर कह ले रहे हैं, पर इस देश में जिनके हाथों में सत्ता की कमान देश और प्रदेश में है, उनको तो केवल इस बात से फुर्सत नहीं है कि कितनी जल्दी वो ये बता सके जनता को कि देखिए कोरोना की लड़ाई को हमने कितने बेहतर तरीके से जीत लिया है। अभी जीतने की तो दूर की बात है, आधा सफर भी तय नहीं हुआ है। उसके बीच में तमाम राजनीतिक दल पीठ थपथपाने के लिए लालायित हो रहे हैं कि देखिए हम कितने बेहतर तरीके से निपट रहे हैं। और शायद यही हमारे लिए समस्या की एक बड़ी वजह बन रहा है कि हम असलियत से कट जाते हैं। आज जो लोग ये बात कर रहे हैं कि आप मास्क लगाइए, सोशल डिस्टेंसिंग रखिए, उन्हीं लोगों को हमने एक महीने पहले, चाहे वो किसी भी दल के क्यों ना हो, बड़ी बड़ी रैलियों में जाते हुए और लंबे लंबे भाषण देते हुए देखा है। जब ये विरोधाभास रहेगा तो एक निरीह जनता के आचरण को लेकर सवाल उठाए जाना कितना जायज माना जाएगा। विचार करें आप भी और विचार करें हम भी। लेकिन आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत धन्यवाद एक सार्थक चर्चा का हिस्सा बनने के लिए। समय है अब आज के शेर का। इस नाउम्मीदी के दौर में भी उम्मीद को समर्पित हमारा आज का शेर है। हमारा आज का शेर ये कहता है कि हादसों की जद पे हैं तो मुस्कुराना छोड़ दें, कि हादसों की जद पे हैं तो मुस्कुराना छोड़ दें, और जलजलों के खौफ से क्या घर बनाना छोड़ दें। वसीम बरेलवी ने जो ये लिखा था वो हमें आने वाले समय के लिए एक उत्साह देता है। तमाम दुनिया के ऐसे देश हैं जहां पर हर साल बाढ़ आती है, पर हर साल बाढ़ आने के बाद भी लोग वहां पर अपना घर बसाना नहीं छोड़ देते हैं। या उनमें हर साल बाढ़ आने के बाद भी जूझने का इतना मादा है, तो हमारे हिस्से में जो ये चुनौती आई है वो तो सदियों में एक बार आती है, तो क्या हम जूझना छोड़ दें? इस उम्मीद के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, सादा प्रणाम।